सो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे, मैं भी बढ़िया हूँ। तो गाइस आज हम सब लोग बात करने वाले हैं how to become an e sports player. E e sports में हम आगे कैसे बढ़े, हम एक ई स्पोर्ट प्लेयर कैसे बने। तो आपने नॉर्मली अभी भी देखा होगा, आपने यूट्यूबर्स शोडाउन ऐसे बहुत सारे इवेंट होते रहते हैं, तो इनमें तो अपन ज्वाइन नहीं कर सकते। पर जो टूर्नामेंट अभी हुआ था FFCS free fire continental series, free fire world series, free fire Asia, ऐसे मतलब बहुत सारे टूर्नामेंट होते हैं ना, तो उनको कैसे ज्वाइन करें। ओके, तो अब बस सिंपल है, हमें ज्वाइन कैसे करना है यही बताना चाहता, मतलब ज्वाइन करा, ई स्पोर्ट्स खेलते कैसे हैं ये बताना है आपको। ओके, तो अपना जो स्टेप नंबर वन है वेरी इजी, सबको मतलब ये तो पता ही होना चाहिए, और ये तो ज़रूरी सबसे बड़ा स्टेप, आपकी टीम, टीम भी तो होनी चाहिए स्पोर्ट खेलने के लिए। एक फाइव प्लेयर टीम। अब फाइव प्लेयर क्यों? क्योंकि अब एक सब्सिट्यूट तो रखना ही पड़ता है हर जगह। ओके, तो एक सब्सिट्यूट और फोर मेन प्लेयर्स। ओके, तो फाइव प्लेयर टीम। और ज़रूरी नहीं है ये वर्ल्ड की टॉप या इंडिया की टॉप टीम हो, एक ऐसी टीम जिसके साथ आपका कोऑर्डिनेशन अच्छा हो, बस इतना ही चाहिए। अगर आपकी टीम के साथ आपका कोऑर्डिनेशन अच्छा है तो आप किसी भी टूर्नामेंट को ईजिली जीत सकते हो। ओके, तो अब बात हो गई फाइव प्लेयर टीम की। ओके, अब हमें फाइव प्लेयर्स तो हमने ले लिए, अब उनमें चार तो खेलेंगे, तो फोर प्लेयर स्ट्रेटजी कैसे होनी चाहिए, वो खेलना कैसे चाहिए उनको, मतलब उनके काम क्या होना चाहिए। तो दो प्लेयर होने चाहिए जो हम बैक फायर दें, मतलब जब दो प्लेयर आगे रश करें तो पीछे से उनको कवर फायर करें। तो इससे क्या होता है कि अगर हम सीधा रश करते हैं, ओके, सीधा रश करते हैं अपन जब एनिमी पे, तो एनिमी जब हम पे अटैक करता है तो हमारे जो पीछे के दो प्लेयर रहते हैं जो कवर फायर देने के लिए रहते हैं, वो जब उन पे अटैक करते हैं ना, तो मतलब क्या है, उनको कवर लेना पड़ता है, तो अपने प्लेयर्स को ज़्यादा डैमेज लिए बिना ईजिली रश कर सकते हैं। ओके, कम से कम एक स्नाइपर तो रखना ही है, क्योंकि गाइस आपने अभी देखा है अपने पहाड़ी भाई को, स्नाइपर्स बहुत ही मेन कैरेक्टर होते हैं टीम का, पीछे रहते हैं बट बहुत ही प्यारा और मतलब सपोर्ट बहुत ज़्यादा देते हैं, और साइलेंसर वाइलेंसर लगा के तो फिर देखो कहर मचा देगा। और एक प्लेयर लीड करने वाला, तो एक प्लेयर तो चाहिए है टीम को जो लीड करे। ओके, तो लीड तो चाहिए देखो, और वो लीडर ही बताएगा कहाँ पर उतरना है, कैसे खेलना है, कहाँ पर उतर के कैसा रोटेशन लेना है, तो एक प्लेयर को लीड करना ज़रूरी है। ओके, तो अब बात करते हैं अपनी कैसे। ओके, तो ये भी हो गया अपना स्टेप टू क्लियर। अब स्टेप थ्री है, हमें कौन सी एबिलिटी यूज़ करनी चाहिए, कौन सा कैरेक्टर एक ई स्पोर्ट्स में बेस्ट रहेगा, कौन सा कैरेक्टर। ओके, तो सिंपल है, हमें एक कैरेक्टर क्लू, एक अपना रोनाल्डो और दो आलोक या जो उनकी चॉइस है वो छोड़ो, पर एक क्लू और एक रोनाल्डो ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई बंदा खुले में नॉक हो गया है ना, खुले में नॉक अगर कोई बंदा हो जाता है तो बिना ग्लू वॉल के कैसे जाएंगे, तो रोनाल्डो सिंपली यहाँ पर ही काम करेगा, वो शील्ड बना के उसको रिवाइव देगा। अब जैसे कि ई स्पोर्ट्स में आपको पता है बंदे कैंप तो करेंगे ही, पोजीशन हासिल करने के लिए सबको करना ही पड़ता है। ओके, तो क्लू कैरेक्टर इसलिए काम आएगा। जब आप किसी कहीं भी, जैसे आप मान लो पीक में जा रहे हो, ओके, पीक का ये अपना घर है, पीक का जो अपना घर है डबल डोर मान लीजिए, चलिए वहाँ पर एक बंदा सर्वाइव कर रहा है, उसकी पूरी स्क्वाड ख़त्म हो चुकी है, वो अकेला सर्वाइव कर रहा है। अगर आपके पास क्लू कैरेक्टर होगा, क्योंकि ट्वेंटी सेकंड में देखो पहले तो चार्ज हो जाएगा, ओके ट्वेंटी सेकंड में फर्स्ट चार्ज हो जाएगा, ट्वेंटी सेकंड में देखो वो चार्ज हो जाएगा, और जैसे ही हम उसको स्टार्ट करेंगे, मतलब चालू करेंगे उसकी एबिलिटी को, तो हमें वो उस बंदे की लोकेशन पता चल जाएगी। और वो जैसे जो कि वो अकेला होगा तो एक बंदे का टेन या ट्वेंटी पॉइंट होता है टूर्नामेंट पे, तो वो हमारे पॉइंट्स हमारे वहाँ से आते जाएंगे। ओके, अब दो कैरेक्टर बचे, उनको कोई भी यूज़ करना दो। ओके, स्टेप नंबर थ्री है अपना फायर पावर। तो गाइस फायर पावर मतलब नॉर्मली क्या होता है फायर पावर, ये एक बंदे को जैसे आ, आपने टूर्नामेंट में देखा भी होगा, अगर कोई भी बंदा हल्की सी गलती करता है, एक दो सेकंड के लिए कवर छोड़ता ही है, वो तुरंत डाउन हो जाता है। यही होता है फायर पावर। ओके, तो मतलब जैसे ही बंदा कवर के बाहर निकले, चारों बंदों को मिलके उसको ही मारना है। तो अब ये बताओ, अगर चार लोग एम फोर्टीन भी चलाएं, कोई सी भी गन मान लो एम फोर्टीन, चारों एम फोर्टीन लिए, ओके, एक एक बुलेट, मतलब एक बुलेट चलने में कितना सेकंड लगता है, वन सेकंड। और चार लोग जब एक एक गोल बुलेट मारते हैं और वन बुलेट का डैमेज फिफ्टी है, तो दो सौ का डैमेज मतलब बंदा एक सेकंड के अंदर ही डाउन। तो सोचो कितना फास्ट होगा, है ना। तो हमें मतलब फायर पावर अच्छा रखना है। ओके, अपना step number five, okay, always use bonfire and summon drop. तो नॉर्मल इंडियन प्लेयर्स मुझे पता है एट्टी परसेंट या नाइन्टी परसेंट कह लो, बॉन फायर समन ड्रॉप यूज़ नहीं करते, वो यूज़ करते हैं bounty. Okay, bounty token rank या नॉर्मल गेम में चल जाएगा बाउंटी फिर भी, बट ई स्पोर्ट्स के मामले में बाउंटी और बाउंटी तो क्या बताऊँ यूज़फुल नहीं उतना नॉर्मली बॉनफायर समन ड्रॉप, क्योंकि यहाँ पर हर टीम लगभग सर्वाइव करने वाली होती है। ओके, हर टीम सर्वाइव करेगी आपको पता ही है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो लास्ट में काफ़ी बंदे बचेंगे, फाइट तो होनी है और इतनी जल्दी मेडिकेट लगाना मुश्किल पड़ जाता है, तो ये बॉनफायर यहाँ काम आता है। ओके, तो कम से कम दो बंदे बॉनफायर रखें, और लूट की भी कमी होती है तो कम से कम दो बंदे समन ड्रॉप भी रखें, क्योंकि लास्ट जोन में समन ड्रॉप आपको पता है कितना यूज़फुल होता है। क्योंकि देखो पहले तो हम उसको गिराएंगे, फर्स्ट हमें लूट मिलेगी, अच्छी लूट। ओके, सेकंड हमें उसका एक परमानेंट कवर ही मिलेगा, तो समन ड्रॉप के दो फ़ायदे हैं। और बाउंटी वैसे भी नॉर्मली आप टूर्नामेंट में लूट ही नहीं पाओगे, क्योंकि जैसे हमने बंदा मारा तो लूटने का टाइम नहीं रहता वहाँ पे, और लूटना रिक्सी भी, रिक्सी, रिस्की भी होता है, सॉरी, ओके, रिस्की भी होता है। ओके, तो लूटना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, बाउंटी। और कोई बंदा अगर आप पे नज़र रखे होगी कोई टीम और उसकी फायर पावर अच्छी होगी तो आप <laughs> लूट ही नहीं पाओगे, आपका, आपका खुद का एक लूट बॉक्स वहीं बन के तैयार हो जाएगा। ओके, हम्म, तो अपना जो है fifth step, last step, practice from local tournaments. तो प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी ना, प्रैक्टिस मेक अ मैन परफेक्ट, है ना। तो लोकल टूर्नामेंट्स ही सही स्टार्ट करना पड़ेगा।
तो स्टार्ट करना तो लोकल टूर्नामेंट से ही करना पड़ेगा। तो लोकल टूर्नामेंट कहाँ पर खेलने को मिलेंगे? लोकल टूर्नामेंट हमें मिलेंगे नॉर्मली प्ले स्टोर पे जाना, फ्री फायर टूर्नामेंट्स ऐसा कुछ भी डाल देना, आ जाएंगे। यूट्यूब पे डाल सकते हो बेस्ट टूर्नामेंट्स ऐप, तो आ जाएंगे कुछ app. Okay, game dot T V जैसे examples, not hashtag not sponsored by game dot T V. Okay, तो ऐसे काफ़ी सारे ऐप हैं, बहुत सारे हैं यार, क्या बताऊँ, अनगिनत ऐप। यहाँ पर जाके प्रैक्टिस करो और टूर्नामेंट्स का इंतज़ार करो। जैसे ही फ्री फायर जैसे कोई टूर्नामेंट लॉन्च करता है, जाओ तुरंत उसको खेलो, अपनी स्क्वाड को लेके जाओ। और ऐसी स्क्वाड होनी चाहिए जो जब चाहे खेल सके, मतलब थोड़ा सपोर्टिव और समझ रहे हो ना। बाकी के पांच स्टेप्स याद कर रखना और जो छठवां स्टेप है practice, practice make a man perfect, ये हमेशा याद रखना। ओके, तो यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो thank you यार, और देख रहे हो तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब तो कर ही दो यार, अभी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। ओके, तो आज की वीडियो सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।